अगर किसी को भी नोट्स चाहिए हो तो वो मुझे मैसेज करना, मैं आप लोगों को नोट्स प्रोवाइड करवा दूंगा। BA program political science semester 2 का 70% सिलेबस कंप्लीट हो गया है और इसी सिलेबस कंप्लीट करने के लिए हम लोग एक कदम और आगे बढ़ाएंगे जिसमें हम पढ़ने वाले हैं judiciary के बारे में। तो चलिए देर न करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं जिसमें हम पढ़ेंगे judiciary के बारे में। ओके, और हाँ, जिनको भी वीडियोस देखने हैं जो इससे पहले मैंने political science से रिलेटेड जितने भी वीडियो बनाए हैं semester 2 BA program का, वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका भी लिंक दिया हुआ है। सारे वीडियोस के लिंक हैं, या मेरे चैनल के पेज पे, मेरे चैनल पे जाओ, वहाँ पे एक प्लेलिस्ट ही है, उसमें आप लोग का वो सारा वीडियो एक साथ मिल जाएगा, वहाँ जाके आप लोग देख सकते हैं। ओके, तो चलिए देर न करते इस वीडियो को आप शुरू करते हैं। इसका नाम है judiciary. तो इसमें सबसे पहले हम लोग समझने वाले हैं स्ट्रक्चर क्या होता है, स्ट्रक्चर को समझेंगे, ठीक है। तो देखो सबसे पहले क्या आता है, supreme court आता है जो इंडिया लेवल पे है, means all India supreme court highest सर्वोच्च न्यायालय क्या है, यही ना है। फिर उसके बाद high court आता है जो स्टेट लेवल पे है। फिर उसके बाद सबॉर्डिनेट कोर्ट आता है जो आपका डिस्ट्रिक्ट लेवल पे है। और फर्दर सबॉर्डिनेट कोर्ट दो पार्ट में डिवाइडेड है, जो आपका civil court है, फिर क्रिमिनल कोर्ट है। ओके, तो ये था छोटा सा एक स्ट्रक्चर आपका judiciary का। फिर उसके बाद हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं हिरार्की के बारे में। तो देखो सबसे पहले क्या है, सर्वोच्च है supreme court, फिर उसके बाद high court है, फिर उसके बाद आपका आता है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट। और देखो इसी के सीक्वेंस में, मीन्स इसी स्ट्रक्चर के सीक्वेंस में हमारा वीडियो आगे अब चलने वाला है। तो जैसे मैंने सबसे पहले बताया supreme court के बारे में, तो हम लोग सबसे पहले समझेंगे supreme court को, फिर high court को, और इस सीक्वेंस में वीडियो आगे बढ़ते जाएगा। तो मैं आप लोगों को पहले ही बता देता हूँ कि supreme court को, जो supreme court को हम लोग अब स्टार्ट करने वाले हैं, इसमें पहले मैं आप लोगों को बताऊँगा क्या। तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे स्टैब्लिशमेंट के बारे में, फिर उसके बाद पावर्स, जजेस कितने होते हैं, इम्पीचमेंट, इम्पीचमेंट प्रोसेस, पावर तो बता ही दिया मैंने, और भी बहुत सारी डिटेल्स में हम लोग डिस्कस करना है, जैसे टोटल नंबर ऑफ जजेस कितने होते हैं, कैसे अपॉइंट होते हैं, कैसे रिमूव, रिमूव कैसे किया जाता है, शपथ कौन दिलाता है, यही सभी चीज़ें अच्छे से सैलरीज, अच्छे से इन सभी चीज़ों को हम लोग अब डिटेल करने, डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए बने रहिए इस वीडियो के साथ और देखते रहिए आखिरी तक इस वीडियो को। तो देखो आप लोग का ये आ गया सबसे पहले supreme court, ठीक है, हाईएस्ट कोर्ट आप लोग सभी जानते हैं। तो अब हम लोग इसमें सबसे पहले डिस्कस करेंगे कि इसका स्टैब्लिशमेंट कैसे हुआ। तो देखो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के तहत 1774 में जाके हमारा कैलकाटा में पहला supreme court इस्टेब्लिश हो गया था। ओके, अब बाद में, बाद में इसका डेवलपमेंट हुआ एज अ फेडरल कोर्ट। बाद में चल के इसका डेवलपमेंट होता है एज अ फेडरल कोर्ट के तौर पे, क्योंकि देखो जो फेडरल कोर्ट ही था उसी को कन्वर्ट कर दिया जाता है as a supreme court, federal court को ही कन्वर्ट कर दिया जाता है। तो अभी हम लोग, मैं बताऊंगा कि फेडरल कोर्ट कैसे बना, फिर उसके बाद हम लोग देखेंगे कि कैसे उसे कन्वर्ट कर दिया गया supreme court के तौर पे।
वही मैंने यहाँ लिखा है, later supreme court establish as a federal court, ठीक है। तो देखो according to government of India act 1935 provides for the establishment of federal court है। कौन से एक्ट के तहत? तो, अ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत फेडरल कोर्ट का एस्टैब्लिशमेंट होता है। The federal court was established in Delhi, Delhi में एस्टैब्लिश हुआ फेडरल कोर्ट। और देखो यहाँ पे ये तो एस्टैब्लिश हुआ फेडरल कोर्ट दिल्ली में, लेकिन ये हालांकि ये फाइनल कोर्ट नहीं था, क्योंकि इसके बाद supreme court तो बनता है ना, इसी के लिए however it was not a final court. देखो with the commencement of new Indian constitution on 26 जनवरी 1950, हाँ, जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बन गया 26 जनवरी 1950, उसके प्रारंभ में क्या किया गया कि फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया को, फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया को कन्वर्ट कर दिया गया supreme court of India. Federal court को ही कन्वर्ट कर दिया जाता है supreme court ऑफ इंडिया में, ठीक है, जो अब हमारा फाइनल कोर्ट है, which which become final court of India. Okay, तो ये रहा कि कैसे फेडरल कोर्ट supreme court में कन्वर्ट हो गया, और ये हमारा जो इस्टेब्लिशमेंट प्रोसेस कंप्लीट हो गया कि कैसे supreme court बन गया। और एक बात यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूं कि देखो मैंने फेडरल कोर्ट का, क्योंकि supreme court का development as a federal court हुआ है, ठीक है, पहले फेडरल कोर्ट बना था, बाद में चल के फेडरल कोर्ट को ही कन्वर्ट कर दिया जाता है, तो इसलिए मैंने फेडरल कोर्ट के बारे में यहाँ पे ज़्यादा बताया नहीं। अगर किसी को जानना हो तो कमेंट बॉक्स में मेंशन करना, मैंने फेडरल कोर्ट के बारे में भी अलग से वीडियो बना दूंगा। ओके, क्योंकि मैं यहाँ पे इसलिए नहीं बनाया, देखो बनाने का रीज़न ये था कि देखो अब तो फेडरल कोर्ट रहा नहीं, सब supreme court के नाम से जानते हैं, तो अब मैं फेडरल कोर्ट के तौर पे वहाँ के उस जजेस कितने होते थे उस टाइम में फेडरल कोर्ट में, उनके अलाउंस क्या थे, उनके पावर्स क्या थे, ये बताना तो बेकार बात है ना, क्योंकि जानना तो सबको supreme court है, इसलिए मैंने supreme court की पावर्स, इंपीचमेंट, ये सभी चीज़ें बताना जरूरी समझ रहा हूँ इस वीडियो में। फेडरल कोर्ट को बताएंगे तो फिर वीडियो फालतू का लंबा हो जाएगा, किसी को देखने में मज़ा भी नहीं आएगा। तो अगर किसी को जानना हो तो फेडरल कोर्ट के बारे में मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, कि मैसेज करना मुझे, ठीक है। तो ये ऑल अबाउट आप लोग का एस्टैब्लिशमेंट था और स्ट्रक्चर था, ठीक है। तो अब बढ़ते हैं हम लोग अपने अगले पेज में, जो मेरे नोट्स का अगला पेज है वो है क्वालिफिकेशन फॉर द जजेस ऑफ supreme court. तो ये नेक्स्ट हमारा टॉपिक यही है कि क्वालिफिकेशंस क्या होने चाहिए supreme court का जज बनने के लिए। तो छोटा-छोटा सा जल्दी कंप्लीट होगा। सिटीजन ऑफ इंडिया सब लोग जानते हैं। देखो तो इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट ये है कि no age prescribed in the constitution for the becoming the जज ऑफ द supreme court है। कोई एज प्रिस्क्राइब नहीं है जज बनने के लिए, supreme court का जज बनने के लिए कोई एज प्रिस्क्राइब नहीं किया गया कॉन्स्टिट्यूशन में। अब यहाँ पे और लेकिन टर्म्स एंड कंडीशंस है, जैसे कि देखो 10 ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए एज अ एडवोकेट, एडवोकेट का 10 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, फिर उसके बाद 5 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए हा-, जज high court में, high court के जज के तौर पे 5 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, एडवोकेट का 10 ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए, इंडिया का सिटीजन होना चाहिए। और फिर उसके बाद लास्ट है eminent jurist in the eye of president. देखो एमिनेंट फेस होना चाहिए और वो प्रेसिडेंट के नज़रों में एक एमिनेंट जूरिस्ट होना चाहिए, ठीक है। ये रहा क्वालिफिकेशंस फॉर द जज ऑफ supreme court.
इसके बाद कुछ कुछ पॉइंट इंपॉर्टेंट है जो आप लोग को जानना चाहिए कि अपॉइंटमेंट कैसे हुआ, ओथ कौन दिलाता है, रेजिग्नेशन को कैसे दे सकते हैं, तो ये सभी मैंने एकदम शॉर्ट शॉर्ट में लिखा है कि आप लोगों को दिक्कत ना हो समझने में। जज of supreme court appointed by president, president appoint करते हैं। शपथ कौन दिलाता है? प्रेसिडेंट। रेजिग्नेशन प्रेसिडेंट। तो ये बात रहा, ये जो तीन पॉइंट था आपका कि अपॉइंटमेंट कौन करता है, ओथ कौन दिलाता है, रेजिग्नेशन कैसे होते हैं, ठीक है, ये आपका कंप्लीट हुआ। फिर उसके बाद आता है टोटल जजेस ऑफ द supreme court है। देखो अब ये जो मैं डेटा आगे बताने वाला हूँ वो करेंट का डेटा है। हो सके आप लोग पिछले कोई वीडियो में, यूट्यूब पे कोई वीडियो देखे होंगे जो बहुत पहले बना हुआ होगा, उसमें कोई डेटा पहले का दिखा रहा होगा, ठीक है। ये मेरे करेंट डेटाज है जो मैंने अभी सोर्स से ही लिया है, मीन्स मैंने यू गूगल से, विकीपीडिया सोर्स से ही कलेक्ट किया इन सभी डेटा को। मेरे कोई पहला जो जितने बेड मैं अभी डेटा दूंगा इस वीडियो में वो सभी करेंट डेटा है। जैसे कि यहाँ पे थर्टी थ्री, पहले इकतीस हुआ करता था, बाद में चेंज होकर थर्टी थ्री हो गया, तो ये सभी करेंट डेटा है। टोटल जजेस of the supreme court maximum possible strength होता है चौंतीस, मैक्सिमम पॉसिबल स्ट्रेंथ चौंतीस हो सकता है। अभी करेंटली कितने जजेस हैं तो तैंतीस जजेस हैं, ठीक है, जिसमें इंक्लूडेड है chief justice of India, C J I included है। तो देखो टोटल नंबर ऑफ जजेस तैंतीस, बत्तीस जजेस होते हैं और एक जो होता है वो सीनियर मोस्ट जज होता है एज के बेसिस पे, सीनियर मोस्ट जज होता है वो जो एज के बेसिस पे, ठीक है। और बत्तीस तो जज होते हैं, लेकिन बाद में जो वो जो एक होता है जो सीनियर मोस्ट जज, जो जज होता है उसे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बना दिया जाता है। ये सभी प्रेसिडेंट के द्वारा इलेक्ट होते हैं, ठीक है। तो ये आप लोग का हो गया टोटल नंबर ऑफ जजेस इन supreme court तैंतीस करेंटली। मैक्सिमम कितना स्ट्रेंथ हो सकता है तो चौंतीस ही हो सकता है। तो बढ़ते हैं अपने अगले टॉपिक की तरफ। तो देखो जजेस के इम्पीचमेंट प्रोसेस, अगर जजेस को हटाना हो, अपॉइंटमेंट की तो बात कर लेंगे, प्रेसिडेंट अपॉइंट कर लेंगे, लेकिन इम्पीचमेंट प्रोसेस वो जाना जरूरी है। तो देखो इन लोगों का इम्पीचमेंट प्रोसेस जो होता है वो सबसे पहले कहाँ जाता है, वो जाता है Parliament में। ओके, Parliament में ये प्रोसेस जाता है, तो Parliament से प्रोसेस स्टार्ट होता है। एक मिनट, Parliament से प्रोसेस स्टार्ट हुआ है, फिर उसके बाद जाता है ये Parliament में। यहाँ पे हम लोग को क्या चाहिए, जो दोनों हमारे हाउसेज है, लोकसभा RAJYASABHA, उसमें इनको हटाने के लिए एक स्पेशल या इफेक्टिव मेजॉरिटी होना चाहिए, स्पेशल या इफेक्टिव मेजॉरिटी होना चाहिए, ठीक है। अगर स्पेशल मेजॉरिटी मिल जाता है तो उसके बाद ये बिल पास होता है प्रेसिडेंट को, ठीक है, प्रेसिडेंट के पास जाता है। फिर प्रेसिडेंट अगर सिग्नेचर कर दिया, प्रेसिडेंट के साइन हो जाने के बाद उस जज को जिसके द्वारा इम्पीच हो, जिस पे इम्पीच का प्रोसेस चल रहा था, उसे हटा दिया जाता है, ठीक है। ये सिंपल सा प्रोसेस है। Parliament में स्पेशल मेजॉरिटी चाहिए, फिर उसके बाद प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट साइन कर दिए तो हट जाएगा।
यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन में ये भी बताया गया है कि रीज़न क्या होगा इम्पीचमेंट का, ऐसे कोई भी इम्पीचमेंट नहीं लगाया जा सकता, एक रीज़न होना चाहिए और वो रीज़न कॉन्स्टिट्यूशन बोलता है कि ये रीज़न होना चाहिए, मिसबिहेव और इनकैपेसिटी, ठीक है। तो यहाँ पे मिसबिहेव का मतलब क्या, मिसबिहेव मतलब ये थोड़ी कि किसी के साथ गलत बिहेव करना, यहाँ पे मिसबिहेव का मतलब ये कि कॉन्स्टिट्यूशन के साथ मिसबिहेव करना, ओके, कॉन्स्टिट्यूशन के साथ मिसबिहेव करना। फिर यहाँ पे देखो अब इनकैपेसिटी का मतलब क्या हुआ, इनकैपेसिटी का मतलब देखो ये होता है सिंपल कि वो हो सके इनकैपेबल हो अपने वर्क को करने में, या एक और बात हो सकता है कि उन्होंने कोई ऐसा लॉ इम्प्लीमेंट कर दिया जो उनके पावर्स में नहीं है, ठीक है, तो ये उनकी इनकैपेसिटी होगी, उनके पावर्स में नहीं है, तो इन तरीके से उन पर इनकैपेसिटी के तहत मीन्स इस रीज़न के तहत उन पर इम्पीच किया जा सकता है। तो ये दो रीजन्स हैं। उसके बाद देखो कुछ कुछ पॉइंट और इंपॉर्टेंट जो आप लोग को जानना ज़रूरी है। तो इसमें देखो जानना ये ज़रूरी है कि एक मिनट, ये देखो रिटायरमेंट 65, ये कंपटीशन के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और आर्टिकल 124 से, से लेके मीन्स 124 से लेके 147 तक डील करता है इसी इन्हीं लोगों के बारे में, मीन्स supreme court के पावर, जो इम्पीचमेंट प्रोसेस, इन सभी चीज़ों के बारे में डील करता है। और ये कहाँ मेंशन है, तो part 5 of the Indian constitution, part 5 में ये मेंशन है। अब एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि इन्हें कस्टडियन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है, कस्टडियन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऐसा क्यों कहा जाता है? तो देखो ऐसा क्यों कहा जाता है, क्वेश्चन मार्क है यहाँ पे, मैंने क्वेश्चन मार्क छोड़ दिया था, ठीक है, तो ये देख लेना आप लोग। देखो ऐसा कहा क्यों जाता है कि ये हमारा गवर्नमेंट हुआ, ये रीज़न मैं बताता हूँ आप लोगों को। ये देखो ये गवर्नमेंट हुआ और ये गवर्नमेंट के तीन ऑर्गन्स हैं, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव एंड judiciary. ये गवर्नमेंट के तीन ऑर्गन्स हैं। तो लेजिस्लेचर का काम क्या होता है? लॉ बनाना, मेक लॉज। लॉज कहाँ बनती है? Parliament में बनती है ना। Parliament में क्या है? लोकसभा, RAJYASABHA और प्रेसिडेंट, यही होता है ना Parliament में। देखो लेजिस्लेचर का काम हुआ लॉ बनाना। लॉ कहाँ बनता है? Parliament में बनता है। Parliament किन चीज़ों से कंसिस्टेड है? लोकसभा, RAJYASABHA और प्रेसिडेंट, यही होते हैं ना। तो देखो लेजिस्लेचर का तक काम हो गया लॉ बनाना। फिर देखो एग्जीक्यूटिव का काम क्या होता है? जो लॉ बन गया उसे इम्प्लीमेंट करना, ठीक है। और इम्प्लीमेंट कौन करता है? तो देखो कोई भी आज के टाइम में जो लॉ बनता है वो बिना प्रेसिडेंट का सिग्नेचर के बन तो सकता नहीं है, तो प्रेसिडेंट है, ठीक है, प्रेसिडेंट का सिग्नेचर होगा। और इनके साथ साथ कौन कौन होते हैं? काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो इनके सलाहकार होते हैं। आज के टाइम में, आज के टाइम में क्या इंडियन प्रेसिडेंट तो पपेट ही है, सभी काम तो यही करते हैं ना। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर उनके साथ साथ जो पीएम जो उनको हेड करता है। तो इन लोगों का काम है लॉ को इम्प्लीमेंट करना, ठीक है। अब देखो यार जो ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो होते हैं ये कहाँ के मेंबर्स होते हैं? ये इनडायरेक्टली डायरेक्टली RAJYA SABHA और लोकसभा के ही तो मेंबर्स होते हैं ना, यहीं के मेंबर्स तो चुने जाते हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के लिए। तो मान लो कभी ऐसा हुआ कि ये अगर कभी ऐसा हुआ कि मान लो इन सभी की मेजॉरिटी है, ठीक है, दोनों हाउसेज में, और मान लो ये कुछ ऐसा लॉ बना देते हैं जो हम लोग के लिए ख़तरा है, हम लोग के लिए गलत है, किसी के लिए वो अच्छा लॉ नहीं है, तो फिर हम लोगों को बचाएगा कौन? क्योंकि लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव दोनों तो मिले हुए हैं ना, तो हम लोग को बचाएगा कौन फिर? और कुछ कभी ऐसा लॉ बन गया जो हम लोग के लिए डेंजरस है, तो फिर यहाँ से आता है judiciary जो हम लोग को बचाएगा। ये judiciary हम लोग को बचाएगा। देखो ये एक इंडिपेंडेंट बॉडी है, अगर इसे कुछ गलत लगता है, कोई लॉ गलत है, तो वो इसे ख़त्म कर सकता है, इंडिपेंडेंट बॉडी। इसके इसके वो किसी के लिए मतलब कि किसी के अधीन ये नहीं है, इसे कोई लॉ अगर गलत लगेगा तो वो उस लॉ को ख़त्म कर देगा, ठीक है। तो इस तरीके से अगर judiciary तो अब हम लोग को बचा रहा है इन सभी लॉ से, तो इसी के लिए हम लोग इसे कस्टोडियन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं, इसी के लिए। I hope आप लोग को अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। judiciary एक इंपॉर्टेंट इंडिपेंडेंट बॉडी है और कोई भी लॉ से अगर लगे कि ये सही नहीं है आपके टाइम में, लॉ को रिव्यू भी करता है, चेंज भी करता है, तो उसे हटा देगा, चेंज कर देगा, ठीक है, और हम लोग को बचा लेगा। इसी के लिए हम लोग कहते हैं इसे कस्टोडियन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। तो बढ़ते अब हम अपने अगले टॉपिक की तरफ। तो अब हम लोग देखेंगे powers of the supreme court, जिसे हम लोग जुरिस्डिक्शन कहते हैं। इसमें सबसे पहले हमारा आएगा वो है ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन, फिर रिट, फिर अपीलिएट, फिर एडवाइजरी, फिर जुडिशियल रिव्यू। तो अब एक एक करके अब सभी को हम लोग देखते हैं। तो देखो ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन में होता क्या है कि देखो ये हैंडल करता है डिस्प्यूट्स के, जो भी डिस्प्यूट्स हो गए हैं स्टेट या यूनियन टेरिटरी में या स्टेट और दो स्टेट में, तो इन दोनों के डिस्प्यूट्स को ये सुलझाएगा, हैंडल करेगा, या वो स्टेट या यूनियन टेरिटरी का बीच हुआ हो या स्टेट वर्सेस स्टेट स्टेट हो, ठीक है। ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन यही है। फिर उसके बाद देखो रिट, रिट क्या है, तो अगर मान लो आपका कोई फंडामेंटल राइट वायलेट हो गया तो आप लोग क्या करोगे, तो आप आर्टिकल 32 के तहत जाके supreme court में एक रिट डाल दोगे कि मेरा फंडामेंटल राइट वायलेट हो गया, आप लोग supreme court जा सकते हो। यही है रिट जुरिस्डिक्शन। उसके बाद अपीलिएट जुरिस्डिक्शन क्या है, तो देखो हाईएस्ट कोर्ट ऑफ अपील, मतलब समझो मान लो मैं एक एग्जांपल के तहत बताता हूँ कि कोई एक ऐसा बंदा है जिसको जो मतलब कुछ भी कोई पंगा हुआ हो तो उसने डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में गया और जो फैसला आया वो उससे असंतुष्ट है, वो उसे सही नहीं लग रहा है, उसे लगा कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने गलत फैसला दिया है, मेरे पक्ष में फैसला नहीं है, सही नहीं है फैसला, तो वो जाएगा high court में। अगर high court के फैसले से भी वो संतुष्ट नहीं है तो वो supreme court जाएगा। इस तरीके से ये हाईएस्ट कोर्ट ऑफ अपील हुआ ना।
यहाँ पे देखो मैंने लिखा है, अगर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से कोई असंतुष्ट है तो वो high court में जाएगा, अगर उससे भी असंतुष्ट हुआ तो वो supreme court जाएगा। तो अपीलेट यही है। फिर उसका देखो एडवाइजरी, एडवाइजरी क्या है, तो देखो ये इन लोग ये भी करते हैं कि एडवाइस करते हैं प्रेसिडेंट को। प्रेसिडेंट को अगर मान लो प्रेसिडेंट को एडवाइस चाहिए किसी चीज़ में तो वो इनसे एडवाइस ले सकता है, प्रेसिडेंट एडवाइस इनसे ले सकता है। लेकिन ये जो एडवाइजरी होगा वो प्रेसिडेंट पर वाइंडिंग नहीं होता है, वाइंडिंग इन नेचर नहीं होता है वो एडवाइजरी, वो बातें नहीं है। अगर प्रेसिडेंट को मन है तो एक्सेप्ट करेगा, अगर मन नहीं है तो वो एक्सेप्ट नहीं करेगा। देखो फिर इसके बाद आता है जुडिशियल रिव्यू। जुडिशियल रिव्यू में क्या होता है, जैसे कोई भी एक एक्ट आया है या एक्ट आया हुआ है या कोई जजमेंट ऐसा आया है जो गलत है, supreme court को अगर ये, ये जजमेंट सही नहीं लगा तो वो उसे हटा सकता है, चेंज कर सकता है या उस पर रिव्यू भी कर सकता है, ठीक है। तो इस तरह से वो जुडिशियल रिव्यू भी करता है। अगर कोई ऐसा एक्ट आ गया चाहे जजमेंट आ गया तो उसे हटा देगा ये, अगर सही नहीं रहा तो अच्छे एक्ट को थोड़ी हटा देगा यार। इसी तरीके से कोई गलत जजमेंट को भी वो चेंज कर सकता है। तो ये ऑल अबाउट आपका जो था वो पावर ऑफ supreme court था, जिसे हम लोग जुरिस्डिक्शन कहते हैं। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग अपने टॉपिक की तरफ। तो यहाँ पे हमारा अब supreme court कंप्लीट हो गया। अब हम लोग जानेंगे high court के बारे में, ठीक है। तो अब हम high court अपना शुरू करते हैं। तो देखो high court का स्टैब्लिशमेंट कब हुआ था, तो इंडियन high court एक्ट 1861 के तहत कैलकाटा, बॉम्बे और मद्रास high court का स्टैब्लिशमेंट हुआ 1862 में। Okay, Indian high court act 1861 के तहत इन तीनों का एस्टैब्लिशमेंट हुआ 1862 में। इनका नाम क्या है, कैलकाटा, बॉम्बे और मद्रास। फिर इसके बाद एक और high court का एस्टैब्लिशमेंट हुआ था जो था 1866 में, जो था इलाहाबाद high court. ओके, फिर उसके बाद अभी जो लास्ट जो अभी high court बना है वो 2013 में, 2013 में बना है, जो है मणिपुर, मेघालय, त्रिपुरा high court जो एस्टैब्लिश हुए। तो ये तो रही बात एस्टैब्लिशमेंट की। अब आगे बढ़ते हैं। हमारे इंडिया में अभी 25 हाई कोर्ट्स हैं, 25 हाई कोर्ट्स हैं, और आर्टिकल 214 से लेके 231 तक जो है वो डील करता है high court के बारे में। ओके, फिर इसके बाद अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। आप लोग एक बात जानना ज़्यादा जरूरी है यहाँ पे कि एक सेवेंथ अमेंडमेंट एक्ट 1956 में हुआ था। इसमें देखो हुआ क्या था कि दो से अधिक स्टेट्स या स्टेट प्लस यूनियन टेरिटरी या एक स्टेट या यूनियन टेरिटरी, इन सभी के कॉमन हाई कोर्ट्स हो सकते हैं। जैसे आज हमारे देश में बहुत सारे ऐसे कॉमन स्टेट्स भी हैं, जिन बहुत ऐसे स्टेट्स भी हैं जिनके कॉमन high court हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पे मैं आप लोग को बताता हूँ यहाँ पे कि देखो मैंने सारे अभी लिख दिए, सारे मेंशन मैंने यहाँ पे कर दिए हैं। जैसे देखो पहला ये है कि पंजाब हरियाणा high court, जिस पे पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ का कॉमन high court है। दूसरा है मुंबई high court, जिसमें दादर और नागर हवेली, दमन दीव और महाराष्ट्र का कॉमन high court है। फिर उसके बाद तीसरा है केरला, तो इसमें केरला और लक्षद्वीप का कॉमन high court है। फिर उसके बाद देखो चौथा आता है चेन्नई high court, जिसमें तमिलनाडु और पुदुचेरी का कॉमन high court है। फिर उसके बाद फिफ्थ है गुवाहाटी, जिसमें मिजोरम, असम, अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड का कॉमन high court है। फिर उसके बाद आता है हैदराबाद, जो आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना का कॉमन high court है। फिर उसके बाद कोलकाता आता है, वो कलकत्ता और फिर अंडमान निकोबार आइलैंड का कॉमन high court है। ये सभी मैंने मेंशन कर दिए हैं जो आप लोगों को आज ना कल तो काम आने ही वाले हैं, ठीक है। हमारा अगला टॉपिक है क्वालिफिकेशन ऑफ जज ऑफ high court. क्या क्या क्वालिफिकेशंस होने चाहिए तो जल्दी जल्दी देख लेते हैं। सिटीजन ऑफ इंडिया, कोई एज प्रिस्क्राइब नहीं है supreme court के जज के एज के तहत, मतलब कि उसी के अकॉर्डिंग में सिमिलर है कि जैसा उसमें कोई एज प्रिस्क्राइब नहीं है उसी तरीके से इसमें भी कोई एज प्रिस्क्राइब नहीं है। लेकिन एक डिफरेंस है, वहाँ पे क्या था कि वहाँ पे फाइव इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए ना एज अ जज ऑफ high court है, लेकिन यहाँ पे कोई ऐसा बात नहीं है। यहाँ पे क्या है कि टेन ईयर एक्सपीरियंस ऑफ एज एडवोकेट, दस साल का एडवोकेट का एक्सपीरियंस होना चाहिए, एमिनेंट जूरिस्ट होना चाहिए प्रेसिडेंट की नज़रों में। उसके बाद ये तो रहा क्वालिफिकेशंस प्रोसेस। फिर उसके बाद कुछ पॉइंट और इंपॉर्टेंट है जो आप लोगों को जानना जरूरी है। जैसे देखो अपॉइंटमेंट कैसे होता है, प्रेसिडेंट अपॉइंटमेंट कराते हैं। यहाँ पे देखो ओथ का स्पेलिंग यहाँ पे ओ का जो ए है जो वो वहाँ पे थोड़ा सा गलत हो गया, आप लोग सही कर लेना। ओथ कौन दिलाता है, यहाँ पे मैंने देखो यहाँ प्रेसिडेंट लिखा है, देखो प्रेसिडेंट नहीं दिलाता है वो शपथ, प्रेसिडेंट इन लोग को नहीं दिलाता है, गवर्नर दिलाते हैं। गवर्नर जिस, जिस स्टेट का होगा उस स्टेट का गवर्नर उनको शपथ दिलाएगा। रेजिग्नेशन प्रेसिडेंट, लेकिन रेजिग्नेशन प्रेसिडेंट को ही देगा, शपथ कोई और दिलाएगा लेकिन रेजिग्नेशन प्रेसिडेंट के हाथों में जाएगा। अब देखो इन लोगों की जो सैलरीज होती है ना यार, वो सैलरीज कहाँ से चार्ज होता है, वो salaries consolidated fund of India state, state से चार्ज किया जाता है, जो कि not a subject to voting in state legislature. State legislature में ये वोटिंग का कोई सब्जेक्ट नहीं है, बस डिस्कशन का सब्जेक्ट है। और जो चार्ज किया जाता है वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट से चार्ज किया जाता है इन लोगों की सैलरीज, ठीक है। अब आता है बात इम्पीचमेंट प्रोसेस का, तो सेम है जैसा वो supreme court के जजेस का इम्पीचमेंट प्रोसेस था, सेम है, कोई दिक्कत नहीं है। आप लोग चाहे तो इस वीडियो को स्किप करके थोड़ा आगे जा सकते हैं, मैं बता देता हूँ जल्दी जल्दी। Parliament में प्रोसेस स्टार्ट होता है जिसमें लोकसभा RAJYASABHA में स्पेशल मेजॉरिटी होती है। फिर इस स्पेशल मेजॉरिटी अगर मिल जाता है तो उसके बाद ये प्रेसिडेंट को जाता है, उसके बाद प्रेसिडेंट को पास होता है और प्रेसिडेंट के, अ, अ, साइन के बाद हटा दिया जाता है। सिंपल था। बढ़ते अपने अगले पॉइंट की। रीज़न फॉर इम्पीचमेंट भी सेम है जैसा supreme court के जजों के साथ होता है, मिसबिहेवियर कॉन्स्टिट्यूशन के साथ और फिर उसके बाद इनकैपेसिटी, वर्क में इनकैपेसिटी, ठीक है, कोई ऐसा लॉ वॉ ला दी है जो इनके पावर्स में नहीं था तो इन पे इम्पीचमेंट किया जा सकता है इनकैपेसिटी के रीज़न के तहत। अब देखो रिटायरमेंट, रिटायरमेंट देखो सिक्सटी टू एजेस होती है, जो देखो डिफरेंस यहाँ सिमिलर, सिमिलैरिटी नहीं है, यहाँ पे रिटायरमेंट हो जाता है सिक्सटी टू में। और एक बात ऊपर में छूट गया था कि जजेस को जो अपॉइंट कौन करता है, जैसे supreme court में जजेस को अपॉइंट करते थे वो, प्रेसिडेंट है। लेकिन जब पट जैसे कि कोई भी high court का जज जज जो होता है उसका अपॉइंटमेंट का बारी आता है तो उसे अपॉइंट करते हैं जी, मतलब कि अपॉइंट तो करेंगे प्रेसिडेंट ही, लेकिन सलाह लेते हैं वो, ठीक है। वो सलाह लेते हैं गवर्नर ऑफ स्टेट से और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया से, वो सलाह लेके तब अपॉइंट करेंगे। और देखो supreme court के जजेस को जब अपॉइंट किया जाता है तो वो किसके सलाह पे होता है, उसमें भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स उनको सलाह करते हैं। तो ये था आपका रीज़न ऑफ इम्पीचमेंट। फिर उसके बाद देखो power of high court means उनके जजेस, जजेस का पावर्स क्या क्या है, तो देखो बात कर लेते हैं इसके। ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन, मान लो कोई क्रिमिनल प्रोसीड्यूर में, सिविल केसेस में arising within the state, जो भी सिविल केसेस बढ़ते बढ़ते जो अराइज होते हैं मतलब कि सिटीज़ में, डाइवोर्स से रिलेटेड मैटर, ये सभी ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन पे वो फैसला दे सकते हैं। फिर appellate jurisdiction, appeal highest court, जैसे कि मैंने पहले बताया सेम एज इट इज़ है कि मान लो कोई डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के फैसले से अगर संतुष्ट नहीं हो तो वो high court में अपना अपील कर सकता है कि यहाँ पे भी उसके उसे जजमेंट दिया जाएगा। अगर मान लो high court से भी वो संतुष्ट नहीं हुआ तो supreme court जाएगा। तो ये था अपील का पूरा प्रोसेस। रिट, रिट में देखो यहाँ पे क्या हुआ कि फंडामेंटल राइट वायलेट होता है तो आप जा सकते हैं high court में, ठीक है। लेकिन इसके साथ साथ मान लो अगर ऑर्डिनरी लॉ भी अगर आपका वायलेट हुआ तो उसके त, उसके लिए भी आप high court जा सकते हैं। कोई भी आपका ऑर्डिनरी लीगल लॉ वायलेट हो जाता है तो आर्टिकल 26 के तहत आप जा सकते हैं, ठीक है। फंडामेंटल राइट वायलेट हुआ चाहे ऑर्डिनरी लीगल राइट आपका वायलेट होता है तो आर्टिकल 226 के तहत आप high court का दरवाज़ा ठकठका सकते हैं। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात है जो आप लोगों को जानना चाहिए कि high court has a more power to supreme court in this matter because it's also check the ordinary law. देखो supreme court रिट में क्या करता था, supreme court सिर्फ फंडामेंटल राइट्स के साथ ही डील करता है। वो ऑर्डिनरी लॉ आपका वायलेट होता है तो आप supreme court नहीं जा सकते हैं, लेकिन आपका अगर ऑर्डिनरी लॉ भी वायलेट होता है तो आप high court जा सकते हैं। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे high court के पास थोड़ी अधिक पावर है इस मैटर में। एक और छोटा सा बात है, इलेक्शन पिटीशन भी दायर कर सकते हैं। Elect-, election petition can be heard by high court. तो ये रहा आपका ऑल अबाउट जुरिस्डिक्शन, judiciary, सब चीज़ मैंने बता दिया, एक्सप्लेन कर दिया है। अगर किसी को कोई डाउट हो तो पूछ सकते हो, किसी को कोई दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में बोलो। सारे वीडियोज़ के लिंक मैंने दे दिए हैं, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय, तब तक के लिए टेक केयर।